हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Learn and Fun पर। मैं हूं भूमिका चौहान और आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूं आपका chapter the portrait of a lady, class 11th hornbill का चैप्टर नंबर 1 है ये। बहुत अमेजिंग, बहुत मजेदार चैप्टर है। खुशवंत सिंह ने ये चैप्टर लिखा है जिसके अंदर उन्होंने अपना रिलेशनशिप अपनी दादी माँ के साथ बताया है। यस, तो इस चैप्टर को जब आप पढ़ोगे ना तो आप भी कहीं ना कहीं मजबूर हो जाओगे कि आखिरकार आपका आपके पेरेंट्स और आपके ग्रैंड पेरेंट्स के साथ आखिरकार कैसा रिलेशनशिप है। क्या आपको थोड़ा सा इवैल्यूएट करने की जरूरत है या नहीं? राइट, स्टार्ट करते हैं। खुशवंत सिंह के बारे में मैं आपको पहले बताऊंगी, फिर मैं आपको चैप्टर के बारे में बताऊंगी, देन मैं की पॉइंट्स के जरिए आप लोगों को चैप्टर एक्सप्लेन करूंगी एंड देन लास्ट में हम बात करेंगे चैप्टर की टाइटल की और एक सवाल ऐसा मैं आपको इस वीडियो के एंड में पूछूंगी जिसका जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शंस में देंगे। राइट, सो खुशवंत सिंह, यहाँ पर एक तस्वीर आपको दिख रही है, क्यूट से हैं, खूब सारी दाढ़ी है, पगड़ी वगड़ी बांधी हुई है। Yes, so primarily writes about his perceptions and interactions. Primarily मतलब प्रमुख तौर पर, मतलब कि मेनली किस चीज के बारे में लिखा करते थे? ये लिखते थे परसेप्शंस और इंटरैक्शंस। परसेप्शंस किसी भी चीज को समझना, इंटरैक्शंस किसी भी चीज के साथ हमारा जो भी इंटरैक्शन होता है, ठीक है, दैट uh, मतलब कोई भी एक इंसान आपको मिला, आपकी उससे क्या बातचीत हुई, उसने आपको क्या कुछ बोला, तो वो होते हैं इंटरैक्शन। सो किसी भी जगह वो जाते थे या किसी भी इंसान से वो मिलते थे, उनके साथ उनका जो भी इंटरैक्शन होता था और जो भी चीज उनको मिलके उन्हें समझ आती थी उसके बारे में ज्यादातर ये लिखा करते थे, ठीक है। अब चैप्टर के बारे में अगर हम बात करें तो the portrait of a lady, portrait मतलब क्या होता है? पिक्चर। तो इस चैप्टर में ना खुशवंत सिंह ने आ, अगर मैं आपको बताऊं तो एक तस्वीर सी बनाई है। किसकी तस्वीर बनाई है? इसमें बनाई है तस्वीर अपनी दादी माँ की। अब कोई ऐसे स्केच से तस्वीर नहीं बनाई, कोई स्केच नहीं बनाया, एज इन इन्होंने बहुत प्यारे वर्ड्स का इस्तेमाल करके अपनी दादी माँ को एक ट्रिब्यूट दिया है। उन्होंने एक एक छोटी से छोटी डिटेल अपनी दादी माँ की बताई है। दिखती कैसी थी, ऑरा कैसा था, बातें क्या करती रहती थी, क्या सिखाने की कोशिश करती रहती थी, बहुत बढ़िया तरीके से बताया दादी के बारे में, राइट। सो ऑटोबायोग्राफिकल है ये चैप्टर नेचर, दैट मींस क्योंकि उन्होंने अपना खुद का रिलेशनशिप अपनी दादी माँ के साथ बताया, दैट्स वाई ऑटोबायोग्राफिकल है ये chapter. Describes the author's association, संबंध किसके साथ? दादी माँ के साथ, and changes that come about in their relationship, और वो सभी बदलाव जो आए उनकी रिलेशनशिप में समय के साथ। बचपन में जब वो दादी के साथ गांव में रहते थे, उसके बाद ये दोनों जब शहर चले गए तो उस दौरान, और उसके बाद जब दादी की मौत भी हो गई, ठीक है, तो ये पूरा समय जो था, ये पूरा टाइम जो था, इस टाइम में क्या-क्या चेंजेस आए उनकी लाइफ में, उसके बारे में बताया गया है। चलिए, so the readers are forced to evaluate their own relationships with their grandparents and to reflect on the reasons for the growing isolation of elders in families. Very important point and very important line. दो पॉइंट्स याद रखने हैं। फर्स्ट थिंग क्या है? Reflect on the reasons for the growing isolation. ये जो दादा दादी हैं, ये जो मम्मी पापा हैं, इन लोगों की जिंदगी में आइसोलेशन, अकेलापन बहुत ज्यादा बढ़ गया है। क्यों बढ़ गया है? क्योंकि हम नालायक निकम्मे बच्चे आजकल अपने दादी बाबा, अपने मम्मी पापा के साथ बैठते ही नहीं है। तुम ये देखो, हम लोग इतने निकम्मे हो गए हैं, हम लोग इतने बेवकूफ हो गए हैं कि हम दोस्तों के साथ भी बैठे होते हैं तो हम हमेशा अपने फोन पे होते हैं। मम्मी पापा के साथ, दादा दादी के साथ भी बैठे होंगे तो अपने फोन में लगे होंगे। मतलब जो लोग पास में है उनसे बात नहीं करनी, वो जो लोग दूर है ना, दूर दूर है, जिन्हें जानते भी नहीं है, उनसे बातें करनी है हम लोगों को। इसकी वजह से हमारे पेरेंट्स, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स भाई बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं। तो आप लोग भी एक बार अपने आप को, अ, मजबूर कर दोगे इस चैप्टर को पढ़ने के बाद कि आखिरकार मैं अपने पेरेंट्स या मैं अपने ग्रैंड पेरेंट्स को कितना टाइम दे रहा हूँ। और वो लोग बहुत प्रेशियस हैं, पता है। समय देना स्टार्ट कर दो आज से ही, वरना पछताओगे थोड़े समय बाद। राइट, ग्रैंड मदर दिख रही है यहाँ पर, बिल्कुल सफेद, एकदम चक सफेद बाल, सफेद कपड़े, कमर झुकी हुई, हाइट में छोटी, थोड़ी सी मोटी दादी माँ यहाँ दिखाई गई है जो कि बहुत क्यूट है। सारा दिन प्रेयर करती रहती है, नाम जपती रहती है भाई, बढ़िया, ठीक है। Author's reminiscence of his grandparents. अब ऑथर रिमेम्बरेंस, ऑथर्स रिकलेक्शन, अपनी दादी माँ की उन सभी बातों का, अपनी दादी माँ की उन सभी यादों का एक रिकलेक्शन जो है ये चैप्टर है, जिसके अंदर ऑथर उनके बारे में सारी की सारी बातें, ऑथर उनके बारे में उनकी सारी आदतें, ठीक है, वो क्या-क्या करती थी, उन्हें क्या पसंद आया, उन्हें क्या पसंद नहीं आया, सब कुछ इस चैप्टर में बताते हैं। चलो दादी माँ के बारे में जानते हैं क्या-क्या बताया उन्होंने। सबसे पहले बोला ओल्ड, मतलब बूढ़ी थी, रिंकल्ड, झुर्रियां पड़ी हुई थी चेहरे पे, शॉर्ट, हाइट में छोटी, फैट, मोटी, स्लाइटली बेंट और हल्की सी आगे झुकी हुई। बुढ़ापे में क्या होता है, हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, सो ये कमर ऐसे ना बिल्कुल सीधी नहीं रहती, it goes like this, right. So walked with one hand on waist. तो दादी माँ अपनी बढ़िया एक हाथ रखा कमर पे सपोर्ट के लिए और ऐसे ऐसे, हाँ बेटा, ऐसे चलती मस्त। Other hand telling rosary beads, अब दूसरा हाथ भी खाली नहीं छोड़ रखा, उसमें चल रही है उनकी माला ही जप रही है, ठीक है। So lips moving in inaudible prayer. और अपने देखा ना, अपन लोग भी कोई मंत्र वंत्र जपते हैं, कैसे जपते हैं, राम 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 राम, इनऑडिबल जो सुनाई ना दे, प्रेयर कोई भी प्रार्थना वगैरह वो जो करते, ठीक है, तो नाम जपना, तो वो बीड्स के साथ नाम जपती रहती थी। Difficult for author to believe she was very ever, she was ever young. और मतलब ऑथर के, ऑथर के दिमाग में ही नहीं, अपन सबकी भी दादी माँ, तुमने, तुम इमेजिन कर सकते हो उनको जवान, यार ये जवानी में क्या लगती होगी, नहीं कर पाते ना, हमें लगता है जवानी में भी ऐसी ही होगी, क्योंकि जब से पैदा हुए हैं तब से उन्हें ऐसा ही देखा है। तो ऑथर भी यही कहते हैं कि अरे मुझे तो ना कभी मतलब मैं सोच भी नहीं पाता, हाय मेरी दादी माँ कैसी लगती होगी जवानी में, है ना। So, uh, spotless white clothes, silver hair, एकदम बिल्कुल स्पॉटलेस सफेद कपड़े, ठीक है, स-, मतलब सफेद एकदम बाल, exuded serenity, peace and contentment. बोले उसे देख के ना, उसके बोलते उनके अपीयरेंस से उनमें से एक शांति टपकती है, संतोष टपकता है, पीस, कंटेंटमेंट, सेरेनिटी। बोले उन्हें उनका ऑरा ही अलग है, एकदम पीसफुल हो जाता है माइंड उन्हें देख के। ओम शांति वाले लोग देखिए, वो एकदम प्योर व्हाइट कपड़े पहनते हैं, मंक्स होते हैं ना, उनको देख के देखना आप, ठीक है, जो भी मंक्स होते हैं, जो भी ये साधु पंडित वगैरह होते हैं, इनका ऑरा बहुत शांत होता है, इन्हें देख के एक शांत ऐसे लगता है। दूसरी तरफ आप राखी सावंत को देख लो, एकदम भड़कीला है वो, है ना, वो पूरी एनर्जी। रणवीर सिंह को देख लो, एकदम तड़कते भड़कते लगते हैं वो एकदम से, है ना, लगते हैं या नहीं लगते? उनका ऑरा कैसा है, एकदम धूम मचाले टाइप का। और ये अपने ओम शांति वाले मंक्स वगैरह होते हैं, बिल्कुल शांत दिखाई देते हैं, है ना। तो an expanse of purity and peace as in snow covered winter landscape with mountains. Ranveer Singh से याद आया, अभी अभी रिसेंट जो उनका फोटो शूट हुआ है, हाय, है ना, उससे तो कोई पीस वाली फीलिंग भी नहीं ले सकता इंसान कि कोई तड़कते भड़कते कपड़े पहने, बेचारे ने पहने ही नहीं। हाय कितना मतलब अरे बवंडर हो गया भाई, बवाल मचा दिया लोगों ने। मतलब ठीक है यार, बढ़िया लग रहा था, क्या दिक्कत है, कपड़े पहने नहीं पहने उसकी मर्जी, क्या हो गया। रणवीर सिंह यार वो कुछ भी कर सकता है मुझे लगता है, है ना। So an expanse of purity and peace as in snow covered with winter landscape with mountain. So हम कहते हैं कि an expanse of purity, purity शुद्ध जो चीज होती है, ठीक है, प्योर जो चीज होती है, ऐसे लग रहा है कि एक विस्तार में मतलब चारों तरफ एकदम जैसे बर्फ बिखरी हुई होती है, माउंटेन्स कवर्ड है बर्फ से, पेड़ कवर्ड है बर्फ से, बोले वो वाली फीलिंग देती है दादी माँ, एकदम मस्त वाली। ऐसा देखने पे, ये देखो, ये देखने में कितना सरीन लग रहा है, बस दादी माँ को भी देख के ऐसी फीलिंग आती है, एकदम शांत, राइट। सो अब ग्रैंडफादर की भी बात कर लेते हैं, दादू को थोड़ी ना भूल सकते हैं भाई। दादाजी की एक तस्वीर टांग रखी है, 100 साल के लग रहे हैं उस तस्वीर के अंदर, कहाँ टांगी हुई है? घरों के अंदर ये एक मैंटल पीस होता था, मैंटल पीस एज इन जहां पर अपन आग वाग लगाते हैं गर्मी के लिए कमरे में।
उसके ऊपर दादू की एक तस्वीर टांग रखी है। ये लंबी दाढ़ी है दादू की, उम्र में सौ साल के लगते हैं, ढीले ढीले सफेद रंग के कुर्ते पजामे पहने हुए हैं और सर पे बांधी हुई है एक बहुत बड़ी पगड़ी। Right, portrait hanging above the mantelpiece, एक फोटो टंगी हुई है उनकी मेंटल पीस के ऊपर। Looked hundred years old with white flowing beard, ठीक है, सौ साल के लग रहे हैं, लंबी लंबी सफेद दाढ़ी है, बड़ा सा टर्बन पहना है, loose fitting clothes, Punjabi style के है ना, तो मोटे होते हैं, हट्टे कट्टे होते हैं, तो ढीले ढीले कुर्ते पजामे पहनते हैं ये लोग। Early bonding with grandmother in village. अब बात करेंगे हम हमारे खुशवंत सिंह की दादी माँ के साथ शुरुआत में बॉन्डिंग कैसी थी। तो आपको पता है क्या हुआ, खुशवंत सिंह के ना मम्मी पापा शहर में सेटल होने के लिए खुशवंत सिंह को और उसको दादी को गांव में छोड़ गए कि भाई हम वहां पे जाके थोड़ा सा सेटल हो जाते हैं, then we will call you, ठीक है, हम लोग आपको वहां पर बुला लेंगे। ठीक है, तो अपने दादी पोते आराम से रह रहे थे, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मॉम डैड भी वहां पे आराम से सेटल हो जाते। अब हुआ क्या कि डेली रूटीन के बारे में बताएंगे कि पोता और दादी दोनों का डेली रूटीन क्या रहता था। तो मैं सिंपल सी बात बताती हूँ, कुछ नहीं, दादी उसको सुबह सुबह उठाती, ठीक है, पेरेंट्स तो सिटी मूव कर गए और उन दोनों को गांव में छोड़ गए, दोनों अच्छे दोस्त बन गए, ठीक है, बोथ बिकेम गुड फ्रेंड्स। अब सुबह सुबह दादी उनको उठाती, ठीक है, नहलाती धुलाती, ड्रेस पहनाती, बढ़िया से ड्रेस करती उसको और उसको रेडी करके स्कूल ले जाती। प्लस साथ में उसके पास जो तख्ती होती थी ना, तख्ती पता है क्या होता है? तख्ती एक लकड़ी की स्लेट टाइप की होती है जिसके ऊपर मुल्तानी मिट्टी जो होती है ना उसका लेप करते हैं एंड then उसको सुखा देते हैं और उसके ऊपर शाही और दवात इस्तेमाल की जाती थी लिखने के लिए। एक फोटो आपको दिख रही होगी यहाँ पे ऐसे। तो सुबह सुबह उसकी तख्ती वक्ती पे मस्त प्लास्टर व्लास्टर कर देती, उसको रेडी कर देती, ठीक है। सो सुबह सुबह गाती भी थी, मॉर्निंग प्रेयर्स गाती, ठीक है, जितनी देर उसको तैयार करती, ये सारा काम करती, लगातार प्रेयर गाती रहती ताकि इसको भी, बच्चे को भी कुछ समझ में आए और ये भी सीख जाए, उसके अंदर वो बातें चली जाए अच्छी अच्छी। सो, उसको ब्रेकफास्ट देती, ब्रेकफास्ट में क्या देती? स्टेल चपाती, बासी चपाती, लेकिन पता है कैसी, उसमें मक्खन रख के और उसके ऊपर चीनी डाल के, हाय हाय बहुत स्वाद लगती है बेटा। Accompanied author to the village school attached to the temple where priest taught the children. फिर उसके बाद क्या करते हैं, वो स्टेल चपाती वगैरह उसको खिला के स्कूल के लिए निकल लेते दोनों दादी पोते। और अब स्कूल कहाँ पे था? मंदिर से अटैच था और वहां पर जो पंडित था वो वहां के बच्चों को पढ़ाया करता था। तो इतनी देर दादी वहां पर बैठ के अपने होली स्क्रिप्चर्स पढ़ती और इतनी देर वो पंडित जो है वहां पर जो बच्चे आए रहते उनको अल्फाबेट पढ़ाते, वर्णमाला ए बी सी डी ए आ ई ई उ ऊ, ये सब चीजें। साथ ही साथ कुछ रिलीजियस बातें भी वो उन्हें सिखाया करते थे, ठीक है, जैसे पुराने जमाने में गुरु लोग होते थे ना, बिल्कुल वैसे। तो ग्रैंड मदर रेडी, रेडी नहीं, grandmother read holy scriptures in the temple with author, studied alphabet and morning prayer in the school. ये सब कुछ होता, दोनों अपना अपना काम करते वहां पर। अब दोनों साथ में वापस आ जाते, बोथ वॉक बैक होम। और दोनों क्या करते, रास्ते में जो स्ट्रे डॉग्स होते थे, ठीक है, उनको बासी चपातियां वो कुछ और लेकर आते थे घर से, और दादी और पोता दोनों मिलके उनको बढ़िया क्या खिलाते, वो चपाती खिलाया करते थे, ठीक है, गांव के डॉग्स को। Yes, author and grandmother shifted to city from village to be with author's parents. और ऑथर अब क्या लिखा है, टर्निंग पॉइंट इन फ्रेंडशिप। अब इन लोगों की मस्त दोस्ती हो गई थी, मस्त बॉन्डिंग हो गई थी, लेकिन अब इसी दौरान उनकी इस फ्रेंडशिप के बीच में एक मोड़ आता है, और ये मोड़ बहुत भयंकर होता है दादी माँ के लिए। पोते के लिए तो होता ही है, पोता तो वैसे भी अपने मॉम डैड के पास जा रहा था, उसको पूरा एक नया लाइफ, नया स्कूल, नया कॉलेज वॉलेज आगे सब मिलने वाला था, बट दादी माँ की लाइफ में ये एक बहुत बड़ा पॉइंट था। अब सोचो जब से मतलब वो जवान थी, इतनी एज की हो गई, तब से वो गांव में रही हैं, वहीं पर उनका मन लगा हुआ है, वहीं उनका घर है, वहीं उनके जान पहचान वाले लोग हैं, है ना, उनका वहीं का रूटीन है। अब सोचो इस एज में आके एकदम से रूटीन बदलेगा तो कैसा लगेगा। So author and grandmother shifted to city. Author और ग्रैंड मदर सिटी में शिफ्ट हो गए, from village to be with author's parents, authors के ऑथर के पेरेंट्स के साथ रहने के लिए। और वहां पे अब हमारे ऑथर को तो इंग्लिश मीडियम स्कूल में डाल दिया, ठीक है, और कहीं ना कहीं वो ट्रैवल करने लगा बस से। तो अभी ये हम कौन सा पॉइंट पढ़ रहे हैं कि एक दोनों को एक सिंगल रूम दिया गया, तो अभी भी उनकी दोस्ती का ये कॉमन लिंक केवल बचा था कि दोनों एक ही कमरे में रहते थे, ठीक है। बाकी उनके साथ वो जितना भी काम सुबह से शाम तक किया करते थे गांव में साथ, वो नहीं हो पा रहा था, बट एक कॉमन लिंक था कि दोनों का कमरा सेम था, ठीक है। So author admitted to an English medium school. अब ऑथर को डाल दिया इंग्लिश मीडियम स्कूल में, और वो अब बस से जाता, बस से जाता तो बेचारी दादी माँ कहाँ ही स्कूल छोड़ने जाती होगी उसको, कहाँ ही रास्ते में डॉग्स को चपातीस दे पाती होगी, कहाँ उसको सुबह सुबह स्टेल चपातीस का ब्रेकफास्ट करवा पाती होगी, कहाँ उसके साथ वापस आ पाती होगी। कितना सब कुछ बदल गया ना एकदम से। So grandmother unhappy at author being taught English, science and music. Grandmother को बहुत गुस्सा आता, बोले इसको क्या ये इंग्लिश, साइंस और म्यूजिक सिखाते, भाई म्यूजिक सिखाने पे तो गंदा ही गुस्सा आता, बोले प्रोस्टिट्यूट्स और ये लोग होते हैं ना, बोले ये ये करते हैं ऐसी चीजें। तो दादी माँ बोल रही थी, मैं नहीं बोल रही, ठीक है। तो दादी माँ ये बोल रही है, बोले उनके काम होते हैं ये, जेंटलमैन के काम नहीं होते, एक सभ्य आदमी ऐसे काम नहीं करता, ये सब नहीं, गाना बजाना नहीं सीखता। उसको समझ नहीं आ रहा, वो बड़ी गुस्सा होती। लेकिन पता है क्या, वो अपना डिस्प्लेजर उस चीज से अलग होके दिखाती थी। वो ऐसे चिल्लाती विल्लाती नहीं थी कि गुस्सा दिखा रही है, वो शांति से अपने आप को उस चीज से दूर कर लेती। अब ऐसा ही उन्होंने कब किया, जब यहाँ पर उन्हें वो सब चीजें पसंद नहीं आ रही थी ना, तो उन्होंने अपने आप को अलग कर लिया, उन्होंने ऑथर से बात करना ही बंद कर दिया। So grandmother distressed at lack of religion, कि बोले रिलीजन के बारे में, ट्रेडिशन कल्चर के बारे में बोले कुछ नहीं पढ़ाते स्कूल में, कैसा स्कूल है, based education in the city, right, उसकी कमी थी।
रिलीजन बेस्ड एजुकेशन की कमी थी स्कूल के अंदर, सिटी स्कूल में। So grandmother showed displeasure by ceasing to talk to the author. तो ग्रैंड मदर ने ऑथर से बात करना ही बंद कर दिया कि मैं तेरे से बात ही नहीं, मुझे नहीं पसंद ये जो तू कर रहा है, ठीक है। So no street dogs to be fed in the city, और स्ट्रीट डॉग्स भी नहीं थे वहां पर खिलाने के लिए स्टेल चपातीस। तो काफी अलग हो गया यार, मुझे ग्रैंड मदर की वो कंडीशन समझ में आ रही है when you know you cannot do anything about it and you feel isolated and you feel alone and but दादी माँ की सबसे अच्छी बात कि उन्होंने किसी के भी काम के बीच में कोई अपनी टांग नहीं अड़ाई, है ना। वरना आजकल की दादी माँ तो भाई साहब हर चीज के बीच में रहना पसंद होता है इनको। हाँ, so common link of friendship snapped. अब उनके बीच का कॉमन लिंक क्या था दोस्ती का? वो कमरा। अब क्या हुआ, ऑथर बड़ा हुआ, यूनिवर्सिटी जाना पड़ा, तो वहां तो हॉस्टल में रहता, अब वो कमरे से भी चला गया। ठीक है भाई, ग्रैंड मदर ने वो चीज भी एक्सेप्ट कर ली, वो अकेलापन भी एक्सेप्ट कर लिया, वो सिक्लूजन भी एक्सेप्ट कर लिया, devotes herself to the spinning wheel, to spinning the wheels, और अपने आप को ये व्हील स्पिन करने में इंडल्ज कर दिया। सारा दिन यही करती रहती, बैठ के सूत काटती रहती। So reciting prayers from morning till evening, happiest hour of the day, when she fed breadcrumbs to score of sparrows every afternoon. अब पता है क्या करती वो कि सुबह से शाम तक उन्होंने क्या किया, अपने आप को बिजी तो रखना है, तो उन्होंने अपने आप को बिजी रखने के लिए क्या किया, मतलब सारा दिन एक तो प्रेयर करती रहती, भक्ति में विलीन हो गई वो पूरे तरीके से, और दूसरी चीज उन्होंने दोपहर के समय पर वहां पर जो स्पैरोज थे, जो पक्षी थे, उनको दाना डालना शुरू कर दिया। ब्रेड क्रम्स डालती थी वो, ठीक है, छोटे छोटे ब्रेड के टुकड़े वो डाला करती थी। So author goes abroad for higher education. अब भाई साहब अभी तो चल यूनिवर्सिटी में था, ठीक है, कुछ कुछ दिनों के लिए आ जाता था, अब तो विदेश जा रहा है, तो अब क्या होगा? और ऑथर को ये लग रहा था कि यार पता नहीं अगली बार आऊंगा तो दादी माँ मिलेगी या नहीं मिलेगी, है ना। So grandmother accepts this with quiet stoicism, और बिना किसी विरोध के, बिना किसी चू चपड़ के उन्होंने चुपचाप उस चीज को भी एक्सेप्ट कर लिया। And grandmother see sees off the author at railway station and kisses his forehead. और इसीलिए ग्रैंड मदर उसको टाटा करने जाती है रेलवे स्टेशन पर, उसके माथे को चूमती है। और हमारे खुशवंत सिंह जब अपनी दादी माँ को गले से लगाते हैं तो वो उस मोमेंट को बहुत ज्यादा चेरिश करते हैं। और ऐसा क्यों करते हैं वो? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें लग रहा था कि शायद मेरा मेरी दादी माँ के साथ ये लास्ट फिजिकल टच हो, ठीक है, तो उन्हें काफी ज्यादा अच्छा लगा। So cherishes it as last physical contact between the two. अब पांच साल बाद आते खुशवंत सिंह वापस, वो सोच रहे थे पता नहीं बचेगी नहीं बचेगी, दादी माँ अपनी तगड़ी है एकदम, बिल्कुल बच गई, वैसे की वैसी टंच बैठी थी सफेद कलर में, ठीक है। So author returns after five years, पांच साल बाद आए वापस। Grandmother dare to receive at the station, बोले छोड़ने गई थी लेने भी जाऊंगी, तो वहां पे पहुंच जाती है आराम से, ठीक है। और, अ, Next day grandmother gathers neighbourhood women and sings song beating an old drum. अब दादी को तो पोते की आने की गंदी खुशी, बहुत खुशी, तो आसपास की सारी पड़ोस की लेडीज वेडीज इकट्ठी करके इन्होंने किट्टी पार्टी सी कर ली घर में, और क्या किया, मस्त गाने गा रही हैं। जैसे पहले राजा महाराजा जंग वंग जीत के नहीं आते थे, उनका स्वागत किया करते थे, वैसे स्वागत कर रही है, ढोल नगाड़े मस्त पीट पीट के, सारा दिन गाने गाए, सारा दिन गीत गाए, वॉरियर्स के लिए जो गीत गाते हैं वो वाले गीत गाए अपने पोते के लिए, सारा दिन ढोलक बजाया। और अगले दिन इसी वजह से इतना ज्यादा स्ट्रेस ले लिया कि वो बीमार हो गई, ठीक है। तो उस दिन उन्होंने प्रेयर भी नहीं की। ऐसा पहली बार हुआ था जब उन्होंने अपनी प्रेयर को स्किप किया था, ठीक है। और अगले दिन वो बीमार हो गई। अब जब वो बीमार हुई तो वो इस चीज को रिग्रेट कर रही थी, उन्हें पता चल गया था मेरा एंड आ गया है, ठीक है। अब वो रिग्रेट कर रही है कि मैंने क्यों कल प्रेयर नहीं करी, मतलब मेरे नजदीक आ गया, मतलब आ गए हैं दिन, मैं चाहती थी मैं अपना हर दिन भगवान को डेडिकेट करूं, right. So her folly of giving up prayer the previous day, insisted on praying, बोली मेरे को नाम, मतलब उन्हें ऐसा ही लग रहा था कि मुझे नाम जपना है, मुझे नाम जपना है टाइप्स, है ना। And dies with prayer on lips and rosary in hands. और इसी तरीके से वो क्या हो जाती हैं, मर जाती हैं। होठों पे प्रेयर होती है, हाथ में माला होती है, और भगवान का नाम लेते लेते वो अपने बढ़िया स्वर्ग में चली जाती हैं। बीमार कर लिया ना अपने आप को फालतू में। With setting sun, grandmother, city friends, the birds arrived to pay their last respect. अब धीरे धीरे सूरज ढल रहा था, ठीक है, और आसपास के सभी लोग आए अपनी रिस्पेक्ट शो करने के लिए। साथ ही साथ सिटी के जो उनके फ्रेंड्स थे ग्रैंड मदर के, कौन थे, स्पैरोज, वो भी अपना लास्ट रिस्पेक्ट शो करने के लिए वहां आए। और कभी-कभी हमें लगता है यार जानवर ना, वी डोंट डिजर्व देम, क्योंकि वो हमसे बहुत ज्यादा प्यारे होते हैं, बहुत जेन्युइन होते हैं। उन्होंने देखा दादी माँ को वहां लेटे हुए, वो समझ गए कि ये जा चुकी हैं, और वो वहां पर आकर शांति से बैठ गए। चू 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 कुछ भी नहीं की उन्होंने, और बिल्कुल चुपचाप जब वो वहां बैठे थे और जब दादी माँ की बॉडी को ले जाया जा रहा था, उसके बाद वो वहां से उड़ जाते हैं। और, और हमारे ऑथर की मम्मी ने उनको ना ब्रेड क्रम्स भी डाले, तो वो खाते नहीं है उनको उस दिन। तो they are showing their respect, right. So sit silently without chirping, बिल्कुल नहीं शोर करते। Refuse bread crumbs offered by author's mother, author की मदर जो ब्रेड क्रम्स देती है रिफ्यूज कर देते हैं। Fly away quietly when grandmother's body is carried away, और चुपचाप उड़ जाते हैं जब ग्रैंड मदर की बॉडी को वहां से अंतिम संस्कार के लिए ले जाया जा रहा होता है। सो, यहाँ पर हमारा जो चैप्टर था वो खत्म हो जाता है। और अब फाइनली मैं आप लोगों को चैप्टर के टाइटल के बारे में बताती हूँ कि क्यों ये टाइटल बिल्कुल सूटेबल है हमारे इस चैप्टर को लेकर। आपको पता है चैप्टर के अंदर खुशवंत सिंह ने क्या किया है, एक पोर्ट्रेट बनाया है, लेकिन वो भी ग्राफिकली बनाया है, राइट right? ऐसा कोई स्केच नहीं बनाया, लेकिन उनकी क्वालिटीज, वो कैसी दिखती थी, उनका ऑरा कैसा था, तो हमारे दिमाग में एक इमेज बन जाती है दादी माँ की, बिल्कुल वैसा दिखाया है, राइट। सो मुझे तो लगता है ये बिल्कुल एप्ट है। So beside being a pen sketch of grandmother, pen sketch होने की बजाय passage is Khushwant Singh loving tribute to her. ये जो पैसेज है, ये जो चैप्टर है, बेसिकली एक ट्रिब्यूट है उनका अपनी दादी माँ के लिए, राइट? उनके रिलेशनशिप उनके साथ जो था, उनका जो इमोशनल बॉन्ड था जो उन्होंने उनके साथ शेयर किया, तो बेसिकली ये वो है। सो ग्राफिकली वो डिस्क्राइब करते हैं person and personality of grandmother, कि वो किस तरीके की दिखती थी, प्लस उनकी पर्सनैलिटी कैसी थी, प्लस वो उनका ऑरा कैसा था, राइट? और यहाँ पे हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है। मैं आशा करती हूँ ये चैप्टर आपको जरूर पसंद आया होगा। ये एक वन शॉट था, चैप्टर कंप्लीटली मैंने आपको समझा दिया, लेकिन आपको NCERT रीड जरूर करना है एग्जाम में बढ़िया आंसर्स लिखने के लिए, क्योंकि डिटेल्स आपको थोड़ा सा पता होना जरूरी है, राइट? अब जब आपने ये वन शॉट देख लिया तो इससे आपको चैप्टर कंप्लीटली समझ आ गया। अब जब उसको पढ़ोगे ना तो पहले आपको उसको समझने में शायद अगर मतलब एक घंटा लगता तो आप उसे अब दस मिनट में कर लोगे, ठीक है। सो, एक क्वेश्चन लास्ट में आप सभी के लिए जो मैंने बोला था वो ये है कि आपको केवल एक वर्ड में आपका आपके ग्रैंड पेरेंट्स के साथ कैसा रिलेशनशिप है वो डिस्क्राइब करना है। So one word in the comment section about your relationship with your grandparents, और you can share your relationship with your parents. So I wish and I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए and see you in the next class. Bye bye, take care.